हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग। मेरा नाम है मोहम्मद सलमान और मैं आपका Unacademy एजुकेटर हूं। स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे, that is Mecca of life sciences. दोस्तों, आज का जो हमारा सेशन है वो काफ़ी स्पेशल सेशन है। आज हम बात करेंगे what is known as stringent response. Stringent response काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है with reference to the CSIR examination, और दूसरे एग्जाम में भी आपका आ सकता है जिसमें लाइफ science एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। देखिए, stringent response को हम देखते हैं with reference to the bacteria, for example E coli. मैं इसे एक एग्जांपल से समझाता हूं आपको। मान लो कि एक bacteria है मेरे पास, that is E coli, और ये e coli bacteria एक मीडिया में ग्रो कर रहा है। इस मीडिया में एक प्रॉब्लम है, इसमें एक एक्स नाम का अमीनो एसिड डेफिशिएंट है, यानी इसमें एक एक्स नाम का अमीनो एसिड नहीं है। हो सकता है इसमें कोई एक अमीनो एसिड ना हो, हो सकता है एक से ज्यादा ना हो। हम मान लेते हैं चलिए एक अमीनो एसिड में इसमें नहीं है। अब ये जो अमीनो एसिड है ये काफी जरूरी है ग्रोथ के लिए, अगर ये इसे नहीं मिलेगा तो ये ठीक से ग्रो नहीं कर पाएगा। इस कंडीशन में क्या होगा, bacteria चाहता है कि वो मरे नहीं, जिंदा रहे, साथ ही साथ वो चाहता है उसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट भी पूरी होती रहे। तो in this particular scenario bacteria क्या करेगा, अपनी वाइड रेंज ऑफ एक्टिविटीज को शट डाउन कर देगा। वाइड रेंज ऑफ एक्टिविटीज का मतलब है एक सेल के अंदर काफी सारी चीजें होती हैं, बहुत तरह तरह के प्रोटीन बन रहे होते हैं एक ही टाइम पे, उसमें से कुछ एसेंशियल होते हैं, कुछ नॉन एसेंशियल होते हैं। तो bacteria क्या करेगा, काफी सारी ऐसी एक्टिविटीज को शट डाउन कर देगा जो ज्यादा उसके काम की नहीं है, सिर्फ इतना ही रहेगा कि वो आपका जस्ट जिंदा रहे। इसे ही कहा जाता है stringent response. हम बोलते हैं कि bacteria में stringent response आपका आ गया है। सो, अगर इसकी डेफिनेशन देखें, when the bacteria grows in one or more than one amino acid deficiency, they shut down their wide range of activities. ये एक तरीका है in surviving the hard times. Bacteria के हार्ड टाइम में सर्वाइव करने का एक तरीका है ये। bacteria इसमें सिर्फ परफॉर्म करता है सिर्फ मिनिमम एक्टिविटीज, यानी बहुत ही ऐसी एक्टिविटी जिसमें बस वो अलाइव रहे। इसके अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज bacteria ये करता है कि वो मैसिव रिडक्शन करता है अपने अंदर टीआरएनए और आरआरएनए के लेवल का। अब इसका मतलब क्या है, देखिए bacteria क्या करता है, bacteria अपने अंदर प्रोटीन की सिंथेसिस को शट डाउन कर देता है वाइडली। प्रोटीन कैसे बनता है? प्रोटीन आपका ट्रांसलेशन से बनता है, जिसमें आपको चाहिए होते हैं ribosomes, large sub unit and small sub unit. Ribosome बने होते हैं प्रोटीन के और आरआरएनए के, साथ ही साथ इसमें टीआरएनए की भी जरूरत पड़ती है। तो अगर bacteria आरआरएनए बनाना बंद कर दे डीआरएनए बनाना बंद कर दे तो प्रोटीन भी उसको नहीं बनाना पड़ेगा। इसी वजह से वो मेनली मैसिव रिडक्शन करता है टीआरएनए और आरआरएनए के लेवल्स का। ये तो रहा इसका एक फीचर जिसमें वो ऐसा करता है। सेकंड थिंग, मैंने अभी ऊपर बताया कि stringent response आपका आता है जब कोई अमीनो एसिड की डेफिशिएंसी हो, बट जरूरी नहीं हमेशा ऐसा ही हो। अगर एक एंजाइम जिसका नाम है अमीनो असाइल टीआरएनए सिंथेटेज, इसमें किसी प्रकार का कोई म्यूटेशन आ जाए तो भी आपका stringent response आ जाएगा। कैसे? देखिए, आपको पता होगा ये जो एंजाइम है अमीनो असाइल टीआरएनए सिंथेटेज, ये बहुत जरूरी होते हैं इन अमीनो एसिड एक्टिवेशन, ये अमीनो एसिड को एक्टिवेट करते हैं एंड टीआरएनए चार्जिंग, ये टीआरएनए को चार्ज करते हैं, जिसका मतलब ये हो गया कि टीआरएनए के थ्री प्राइम एंड पर अमीनो एसिड को जोड़ना, इसे ही कहते हैं चार्जिंग ऑफ द टीआरएनए। ये काम करते हैं अमीनो असाइल टीआरएनए सिंथेटेजेस। मान लो अमीनो असाइल टीआरएनए सिंथेटेज में म्यूटेशन है, तो म्यूटेशन होने की वजह से वो जोड़ नहीं पाएगा अमीनो एसिड टीआरएनए पे, तो एक तरह से अमीनो एसिड की डेफिशिएंसी ही यहाँ पर हो जाएगी। ठीक है, तो ये था हमारा stringent response. अब इसकी थोड़ी डिटेलिंग देख लेते हैं दोस्तों। ओके, अब देखिए ये जो stringent response है हमारा, ये कुछ स्पेसिफिक मॉलिक्यूल्स के द्वारा आता है, यानी कि कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं जो stringent response को लेकर आते हैं, करवाते हैं जो। उसमें से दो मेन मॉलिक्यूल हैं, एक को कहते हैं pppgpp, दूसरे को कहते हैं pppgpp. ये क्या होता है मैं अभी आपको बताता हूं। They are a kind of unusual nucleotides. Normal nucleotide क्या होता है आपका? Guanosine monophosphate, guanosine diphosphate, guanosine triphosphate, they are the usual nucleotides. But ये दोनों अनयूजुअल न्यूक्लियोटाइड होते हैं जो मेनली पार्टिसिपेट करते हैं इस stringent response में, और इन्हें कॉमनली कहा जाता है alarmone. What is alarmone? Alarmone शब्द जो आया है is like a alarming situation, यानी जब अमीनो एसिड की डेफिशिएंसी हो, अमीनो एसिड टीआरएनए सिंथेटेज में डेफिशिएंसी हो या म्यूटेशन हो, तो ये अलार्म की तरह बजेंगे और stringent response लेकर आएंगे। इन दोनों में डिफरेंस क्या है बेसिकली, अगर आप देखें ये है pppgpp, यानी इसमें चार फॉस्फेट हैं, टेट्राफॉस्फेट है ये, और ये है ट्रिपल पी डबल पी, यानी इसमें है पांच फॉस्फेट। ये लगे कहां रहते हैं? चारों फॉस्फेट में दो फॉस्फेट होते हैं फाइव प्राइम एंड पे शुगर के और थ्री प्राइम एंड पे।
ट्रिपल, अ, पेंटा वाले के अंदर यानी जिसमें पांच फॉस्फेट हैं, इसमें तीन फॉस्फेट आपको मिलते हैं फाइव प्राइम एंड पे, बाकी दो मिलते हैं थ्री प्राइम एंड पे। तो इसका अगर मैं फिगर आपको दिखाऊं यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं figure, as you can see here, ये देखिए, आई एम सॉरी, सेविंग का बटन बार बार क्लिक हो जाता है। ओके, यहाँ पे आप देखिए <clears throat> this is the normal GTP, ये नॉर्मल जीटीपी है जिसको आप यूज करते हैं। इसके अलावा this is the GDP diphosphate, जिसमें आपके दो फॉस्फेट हैं यहाँ पे, ट्राइफॉस्फेट में यहाँ पे आपके तीन फॉस्फेट हैं। ये है पेंटाफॉस्फेट, यानी इसमें यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा फाइव प्राइम एंड पे तीन फॉस्फेट और थ्री प्राइम एंड पे दो फॉस्फेट। तो ये याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ सकता है किस एंड पे कितने फॉस्फेट होते हैं। इसके अलावा टेट्राफॉस्फेट में दो फॉस्फेट फाइव प्राइम पे, दो फॉस्फेट आपके थ्री प्राइम पे। इन दोनों के अंदर भी जो मेन alarmone है वो है pppgpp. अगर दोनों में भी आपसे ही पूछा जाए मेन कौन है तो that is pppgpp, although triple P या डबल पी वाला भी है, यानी पेंटा वाला भी आपका alarmone है। नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं कि stringent response आता कैसे है, इसके स्टेप्स क्या हैं। तो देखिए बहुत आसान है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर, ध्यान से सुनिएगा। एक एक बात स्टेप बाय मैनर में बात करते हैं। देखिए सबसे पहले क्या होता है, राइबोसोम जो होता है, हमें पता है राइबोसोम में डिफरेंट डिफरेंट साइट्स होती हैं, like E site, exit site, P site, peptidyl tRNA की साइट और ए साइट, अमीनो असाइलेशन साइट। सबसे पहले जो टीआरएनए एंट्री करता है वो करता है ए साइट पर। इनकमिंग टीआरएनए यहीं पर ही आता है। जो इनकमिंग टीआरएनए आता है वो अमीनो एसिड के साथ चार्ज होके आता है, जो नॉर्मली होता है। बट अगर अमीनो एसिड की डेफिशिएंसी हो जाए, क्योंकि stringent response के अंदर अमीनो एसिड की डेफिशिएंसी होती है, तो इस केस में क्या होगा, जो आपका अनचार्ज टीआरएनए होगा, यानी जिसमें कोई अमीनो एसिड नहीं होगा, वो एंट्री ले लेगा यहां पे और वो यहां पे आके इस तरह बैठ जाएगा। तो जब ये खाली टीआरएनए यहां बैठा होगा, यही ट्रिगर करेगा stringent response को, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये खाली टीआरएनए होगा, ये स्टार्ट करवा देगा stringent response को। और कैसे करवाएगा, एक पर्टिकुलर फैक्टर होता है जिसे बोलते हैं स्ट्रिंजेंट फैक्टर, ये मैं आगे बताऊंगा, वो इसे रिकॉग्नाइज करेगा। तो अगली स्लाइड में देखते हैं।
ओके, सबसे पहले आपको यहाँ पे एक चीज बताऊंगा, something called as the relax mutant. Relax mutant क्या होते हैं? रिलैक्स म्यूटेंट हम stringent response के जब हम बात करते हैं तभी देखते हैं इनको। देखिए, रिलैक्स म्यूटेंट वो म्यूटेंट होते हैं जिनमें stringent response नहीं आता या नहीं आ सकता। Those mutant that can not produce stringent response are regarded as relax mutant. तो आखिर ऐसा क्या होता है इनमें जो ये stringent response को नहीं ला पाते? एक जीन है जिसे कहते हैं रेल ए, इसका नाम याद रखना, R E L A, rel A gene. ये जीन कोड करता है एक प्रोटीन को जिसका नाम है स्ट्रिंजेंट फैक्टर। ये वो प्रोटीन है जो अनचार्ज टीआरएनए को रिकॉग्नाइज करता है राइबोसोम पे। राइबोसोम पे जो अनचार्ज टीआरएनए था ये उसे रिकॉग्नाइज करेगा और फिर stringent response लेकर आएगा। तो अगर आप इसमें म्यूटेशन कर दो, इस जीन में आप म्यूटेशन कर दो, तो stringent response नहीं आएगा and that is called relax mutant. Clear? आगे चलें। अब मैं आपको इसका एक बार फ्लो चार्ट समझा देता हूं पूरा इस टॉपिक का। तो देखिए, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था, स्टेप नंबर वन, पहला स्टेप क्या होता है? एक अनचार्ज टीआरएनए ऑक्यूपाई करता है ए साइट को, यानी जो राइबोसोम है हमारा राइबोसोम, उसकी ए साइट पे एक अनचार्ज टीआरएनए बैठ जाता है जिसके पास कोई अमीनो एसिड नहीं होता। अब इसे रिकॉग्नाइज करता है रेल ए और स्ट्रिंजेंट फैक्टर। इस अनचार्ज टीआरएनए को रिकॉग्नाइज करता है, रिकॉग्नाइज करके सिंथेसाइज करता है क्या? Alarmone, that is pppgpp। और ये अलार्मोन आपके कैसे बनाता है? ये ये बनाता है by combining the GTP and ATP. GTP में तीन फॉस्फेट है, एटीपी का एक फॉस्फेट, एक फॉस्फेट अपने अंदर जोड़ लेता है, बना देता है pppgpp। अब ये अलार्मोन क्या करता है? मैंने आपको बताया था कि ये टीआरएनए, टीआरएनए और आरआरएनए के जो लेवल है उन्हें कम करता है। अब टीआरएनए और आरएनए कैसे बने? ट्रांसक्रिप्शन से बने। ये करता क्या अलार्मोन? टीआरएनए और आरआरएनए के जो जीन होते हैं, टीआरएनए और आरआरएनए के जो जीन होते हैं, उसके ओपन प्रमोटर को डीस्टेबलाइज कर देता है। ओपन प्रमोटर मतलब जब ट्रांसक्रिप्शन होती है तो पहले होता है क्लोज बाइनरी कॉम्प्लेक्स जिसमें डबल स्टैंडर्ड फॉर्म होती है डीएनए की, फिर होता है ओपन बाइनरी कॉम्प्लेक्स जिसमें टाटा बॉक्स पे ओपन हो जाता है प्रमोटर, तो ओपन प्रमोटर कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। इस ओपन प्रमोटर कॉम्प्लेक्स को ही डीस्टेबल कर देता है, यानी इसे खराब कर देता है, जिससे ट्रांसक्रिप्शन हो नहीं पाती जीन्स की। ठीक है, तो इस तरह से वो इन दोनों की सिंथेसिस को कम करता है।
आगे चलते हैं। अब एक सवाल उठता है कि जब आपका alarmone अपना काम खत्म कर देता है तो उसका होता क्या है, ठीक है। I am sorry, it is again pressed. सवाल ये उठता है जब alarmone अपना काम खत्म कर देता है तो उसका क्या होता है। तो alarmone का काम जब खत्म हो जाता है, जब उसकी कोई जरूरत नहीं होती, तो it is being degraded by a protein called SPOT. तो please remember the name SPOT, बड़ा बड़ा लिख देते हैं स्पॉट। ये जो प्रोटीन है ये डिग्रेड कर देता है ऐसे alarmones को जो अभी ज्यादा नीड नहीं है जिनकी, they are no longer needed. Clear? And finally हम बढ़ते हैं आगे इस स्लाइड पे। ओके, तो ये यहीं तक ही था, ठीक है। तो ये सेशन इतना ही था हमारा, बाकी का मैं और सेशन इस पर लेकर आऊँगा दोस्तों। ये मेरा पहला सेशन था और मुझे उम्मीद है आपको सेशन पसंद आया होगा। अगर आपको ये सेशन पसंद आया है तो इसे आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और दूसरों तक भी पहुंचाएँ ताकि उनको भी फ़ायदा हो इस चैनल का। इसी के साथ मैं अपने और सेशन भी साथ-साथ लाता रहूँगा। आई होप आपको मेरा आज का सेशन पसंद आया होगा। आप अपने सुझाव, अपने वैल्यूएबल कमेंट्स मुझे यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, अपने सुझाव दे सकते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव जैसा भी आपको लगा, मुझे आपके कमेंट का तहे दिल से इंतज़ार रहेगा। तो मैं आपको अब अगले सेशन में मिलूंगा, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye.